दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आर्किटेक्ट अशोक गोयल। हाल ही में पद्म विभूषण सीनियर आर्किटेक्ट श्री बालकृष्ण V Doshi जी का देहांत हुआ। उनके बारे में तरह तरह के लेख अखबारों में और सोशल मीडिया पे सामने आए। एक सीनियर जर्नलिस्ट विवेक शुक्ला जी ने लंबा एक आर्टिकल लिखा जो संभवतः नब्बा टाइम्स में छपा, जिसमें उन्होंने बड़े विस्तार से bv doshi जी के कार, कार्यों के बारे में बताया। उन्होंने यहाँ तक कहा कि नई दिल्ली स्थित India Habitat Centre bv Doshi ji ने डिजाइन किया है। मेरी जानकारी ये थी कि India Habitat Centre, जिसमें काउंसिल ऑफ architecture का दफ्तर भी है, इसे जोसेफ एलन Stein ने डिजाइन किया है। मैंने उस पर टिप्पणी की तो सीनियर जर्नलिस्ट विवेक शुक्ला जी ने कहा कि आप India Habitat Centre की वेबसाइट पर जाके देख लीजिए। India Habitat Centre के बारे में लिखा है कि इसको जोसेफ एलन Stein दोषी और Bhalla, Stein Doshi Bhalla की फर्म ने डिजाइन किया है। अब मैंने ये बातचीत विभिन्न आर्किटेक्ट्स ग्रुप पे डाली, सोशल मीडिया पे डाली, तरह तरह की जानकारियां सामने आई। इंटैक की वेबसाइट पे भी India Habitat Centre के बारे में यही बताया गया है कि ये Stein दोषी Bhalla का डिज़ाइन है। किसी अन्य वेबसाइट पे ये जानकारी दी गई कि ये Stein साहब का काम है। फिर विस्तृत जानकारी दी नई दिल्ली स्थित school of planning and architecture के सीनियर आर्किटेक्ट और प्रोफेसर मनोज माथुर साहब ने। उन्होंने बताया कि फर्म का नाम था Stein Doshi Bhalla, जिसमें एक समय Stein साहब, दोषी साहब और Bhalla साहब पार्टनर थे। बाद में जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ तो जोसेफ एलन Stein और एसोसिएट्स के नाम से फर्म थी, जिसमें जे आर Bhalla जी और Stein साहब पार्टनर थे। इसी फर्म के नाम से इस भवन के बिल्डिंग प्लान्स पास हुए। लेकिन सारा जो डिजाइन प्रोसेस था, सारी जो डिजाइनिंग थी, वो Stein साहब ने की थी। और इस भवन का निर्माण Stein साहब के अन्य दो सहयोगियों की देखरेख में संपन्न हुआ।
दिल्ली के एक और architecture कॉलेज के प्रोफेसर रजत रे जी ने बताया कि बिल्डिंग के प्लान्स पर दस्तखत जे आर Bhalla साहब के थे, क्योंकि संभवतः Stein साहब का विदेशी होने के कारण काउंसिल ऑफ architecture में रजिस्ट्रेशन नहीं था। बहरहाल इतनी बात तो स्पष्ट हुई कि India Habitat Centre के बारे में जो आधी अधूरी जानकारी लोगों के पास थी, जो misleading information India Habitat Centre की वेबसाइट पे है, उसके अनुसार इस बिल्डिंग का जो श्रेय दिया जा रहा है वो Stein Doshi Bhalla फर्म को दिया जा रहा है। लेकिन असल में India Habitat Centre के जो सारी डिजाइनिंग हुई, जो सारा निर्माण हुआ, वो जोसेफ एलन Stein की देखभाल में हुआ और प्रोफेसर दोषी का India Habitat Centre से एक तरह से कुछ लेना देना नहीं था। प्रोफेसर दोषी ने देश भर में और बहुत सारे उल्लेखनीय काम किए हैं। दिल्ली का निफ्ट उन्होंने बनाया, बहुत सारे अन्य प्रोजेक्ट उन्होंने किए जिसके बारे में मैं यहाँ चर्चा नहीं कर रहा, क्योंकि India Habitat Centre के बारे में बातचीत का सिलसिला मैंने शुरू किया था। और ये बड़ी विचित्र बात है कि बड़े सारे सीनियर आर्किटेक्ट्स को भी पूरी विस्तार से जानकारी उपलब्ध नहीं थी कि India Habitat Centre को Stein Doshi Bhalla ने किया था, Stein साहब ने किया था या जयरतन Bhalla जी ने किया था। प्रोफेसर मनोज माथुर ने जो जानकारी दी है विस्तार से, मैं समझता हूँ कि सही है। और जो लोग भी अखबारों में लिख रहे हैं, सोशल मीडिया पे लिख रहे हैं, उनको विकिपीडिया पे या तरह तरह की वेबसाइट पर निर्भर नहीं करना चाहिए। अगर architecture पे वो लिख रहे हैं, वास्तुकला पे वो लिख रहे हैं, तो सीनियर आर्किटेक्ट से बातचीत करके उनसे जानकारी जुटाकर उस पर अपनी लेखनी चलानी चाहिए। शुभकामनाएं, नमस्कार। अन्य वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, किसी और चर्चा करेंगे किसी और विषय पर। नमस्कार।